बिल्कुल होना चाहिए साहब, ऐसे अपराधी और गुंडों को, माफिया को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, बस।
जी। तो देखा आपने, गांव के लोग कह रहे हैं कि यादव समाज का व्यक्ति कह रहा है कि भले मैं यादव हूं लेकिन इस यादव ने गलत किया है, ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है, ऐसा क्षेत्र के लोग बता रहे हैं, गांव के लोग बता रहे हैं। अब हमारे बीच वरिष्ठ पत्रकार भी हैं शायद आप।
जी जी दीपक कुमार पांडे।
जी।
मेरा नाम दीपक कुमार पांडे है।
जी।
मैं मेरी यहाँ बहन की गई थी, मेरा बहनोई मारा गया है और मैं काफ़ी दिनों से, लगभग मेरी उम्र बयालीस वर्ष हो गई है, मैं पच्चीस वर्षों से यहाँ आता जाता हूँ।
जी। जी।
यहाँ पहले खड़ंजा बिछाया गया था। यह खड़ंजा इसी यादव यादव द्वारा जो है भूमाफिया द्वारा यह खड़ंजा उपार के ध्वस्त करवा दिया गया, ध्वस्त कर दिया और यह उनकी बाउंड्री बनी है। यह बाउंड्री बनी है, बाउंड्री पर दीपक जलाने के उपलक्ष्य में दिवाली के दिन इन्होंने जघन्य अपराध किया। पूरे परिवार को लाठी डंडों गड़ासों के साथ धारदार हथियार भी लिए थे, धारदार हथियार के साथ पीटा गया पूरे परिवार को।
क्या होना चाहिए इनके साथ, क्या होना चाहिए?
इनके साथ न्याय मिलना चाहिए और इस यादव भूमाफिया के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जो।
हम दोनों एक साथ में पढ़ते लिखते थे, जात का वो ब्राह्मण था, हम यादव थे, हमारी उसकी दोस्ती थी, बस।
भाई आप तो इस दुनिया में नहीं हो, बड़ा दुख हो रहा होगा।
अब हमारा हाँ बहुत, हमारा दोस्त मर गया, हमको बहुत दुख है भाई। हम भले जात के हम थे नहीं, थे नहीं, बाद में सुने कि देखे कि भाई पहलवान हमारा मारा गया।
उस टाइम आप कहाँ ये क्या क्या चाहते हैं, इनके ऊपर क्या करना चाहिए? इसमें बुलडोजर चलना चाहिए?
बिल्कुल साहब चलवाइए आप, बिल्कुल बुलडोजर चलवा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बुलडोजर।
लोग कह रहे हैं कि ये अवैध जमीन है, कैसे आप जानते हैं?
अब ये ज़मीन है साहब, कोई हम भी गांव के इसी के हैं ना, हमारी भी उम्र तो पचास साठ साल की हो गई है।
कि मैं आपको बता दूं, ये वो अपराधी का घर है और इन्हीं लोगों ने दिवाली के दिन ही जान ले ली। ब्राह्मण परिवार और यादव परिवार में टकरार होता है, दिवाली के दिन दिए जलाए जाते हैं और और ऐसा परिवार के लोगों का कहना है, पीड़ित परिवार ने इस तरह का आरोप लगाया। मैं बता दूं कि यही वो घर है, आप देख सकते हैं, ताला मार के अपराधी लोग फरार हैं। एक बार मैं फिर से कहूं, कैमरे पर्सन को दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे अंदर से ताला लगा हुआ है और अपराधी फरार है, कुछ लोग जेल में भी गए हुए हैं। और देखिए सारा चीज़ करने के बाद भी यहाँ दिवाली भी धूमधाम से मनाई गई है, आप देख सकते हैं। घर में दिवाली मने, दूसरे के घर में मने चाहे न मने, इनसे इनको क्या फर्क पड़ता है। आप देख सकते हैं साक्षात यहाँ पे प्रमाण भी है, दूसरे के घर में दिए जले चाहे न जले, लेकिन इनके घर में जलना चाहिए। आप देख सकते हैं लोगों का कहना है कि ये बंजर जमीन है, ये अवैध जमीन है, अवैध अतिक्रमण है, अवैध कब्जा है और इसी घर पे बुलडोजर भी चलना चाहिए, ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है। क्षेत्र के लोग भी कह रहे हैं कि अगर ऐसे अपराधियों को पनकने दिया जाएगा आगे बढ़ने दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं आ, बड़ी घटना हो सकती है, इनका भी मर्डर हो सकता है। देखिए खड़े हैं, आपका भी मर्डर किया जा सकता है।
हाँ बिल्कुल किया है रमेश कुमार यादव।
क्या नाम पड़ेगा? हम्म, अभी यादव जी।
यादव हैं हम भी मगर गलत का साथी नहीं है।
हम्म,
साहब सच्चाई का साथी हैं। हम ब्राह्मण का साथी है हम यादव का साथी नहीं है।
गलत हुआ है आप
गलत हुआ है बिल्कुल क्योंकि हमारा साथी पहलवान मारा गया। हाँ पहलवान जो था कि हमारा साथी था हमारे साथ में लड़ता था। पहलवान जो अच्छा आदमी था और उसके बाद ये लोग अवैध काम किए गुंडेगर्दी किए। मैं भी गाँव का आदमी।
आ जाइए, थोड़ा सा इधर आ जाइए, घर के सामने आ जाइए। साथियों, जैसा कि हम हैं इस समय prayagraj में, हंडिया हंडिया में आपने सुना होगा दिवाली के दिन दीप जलाने को लेकर के और आपसी विवाद भी था, जमीनी विवाद, ऐसा यहाँ के लोगों का आ, कहना है। घर के लोगों ने इस तरह का आरोप लगाया है। मैं इस समय बता दूं कि यही वो जगह है। और चाचा जी, कहाँ दीप जलाया जा रहा था? हम थोड़ा सा आपका परिचय जानना चाहेंगे।
हाँ ये दीप वहीं साहब जलाया जा रहा था यहीं से झगड़ा चालू हुआ और इसका एक सामने मकान है ये वाली ये वाला।
अच्छा, कौन वाले? जी
इसी में ये लोग रहते हैं सरकारी ज़मीन है और अवैध कब्जा है और ये लोग ज़बरदस्ती गुंडा के बल पर खुद दस आदमी मिल करके और बाकी दस आदमी बाहरी बुला करके यहाँ से झड़प शुरू किया करते करते यहाँ पूरा बाग में अत्याचार करते हुए और ये पूरा जो जाकर मेरी दुकान तोड़ फोड़ किए और वहाँ मारे मेरे भाई के और मेरे लड़के की जान मार करके पीट पीट करके हत्या कर दिया।
जी जी जी। अच्छा, क्या लगते हैं?
हमारा वो जो लड़का का मरा है मैं उनका पिता लगता हूँ और जो मरा हुआ है मेरा तीसरा नंबर भाई है जितेंद्र प्रसाद दुबे।
तो चाचा, ये योगी सरकार में कहा जा रहा है कि गुंडे माफिया नहीं है, ये कहाँ से पनक जा रहे हैं?
हाँ। वही तो पता नहीं ना अब योगी सरकार में जो कानून बना हुआ है उसको हमको विश्वास दिलाओ वही हमको आँख से दिखना चाहिए। आप घटना स्थल पर मौजूद हैं। ये सामने इसका ये मकान है ये मकान है।
चलते रहिए, चलते रहिए, इस, इस, ऐसे नहीं।
ये मकान का पूरा आकर के पूरा वीडियो ले लीजिए। यहीं गुंडा बदमाश आते हैं यहीं बैठक होता है यहीं से सब कुछ हुआ है।
जी।
हाँ।
अच्छा, यहाँ गुंडे बदमाश भी आते हैं?
हाँ गुंडे बदमाश भी आके बैठते हैं।
जी।
ये पूरा जगह है।
हम्म।
डकैत है डकैत। और क्या ये लोग चोरी चोरी वोरी भी पहले करते थे इन लोगों के नाम से गुंडागिरी चोरी हर एक चीज़ से ये लोग एकदम ये लोग गुंडे हैं ये।
ये कैसे आप कह सकते?
गुंडे डकैत हैं।
जी।
चोरी वोरी बहुत जगह की हैं इनके नाम से अभी एफआईआर भी बहुत दर्ज है
हम्म।
बहुत सारे गुंडे हैं ये जगह है ये देख लीजिए।
क्योंकि थाने में इनका नाम भी चलता है। इनको।
ये मकान देख लीजिए।
जी।
ये लोग कभी इधर उधर किसी को पनपने नहीं देते थे।
जी।
यही है गुंडे बदमाश जो कि।
जैसा कि मैं आपको बता दूं, ये वो अपराधी का घर है और इन्हीं लोगों ने दिवाली के दिन ही जान ले ली। ब्राह्मण परिवार और यादव परिवार में टकरार होता है, दिवाली के दिन दिए जलाए जाते हैं और और ऐसा परिवार के लोगों का कहना है, पीड़ित परिवार ने इस तरह का आरोप लगाया। मैं बता दूं कि यही वो घर है, आप देख सकते हैं, ताला मार के अपराधी लोग फरार हैं। एक बार मैं फिर से कहूं, कैमरे पर्सन को दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे अंदर से ताला लगा हुआ है और अपराधी फरार है, कुछ लोग जेल में भी गए हुए हैं। और देखिए सारा चीज़ करने के बाद भी यहाँ दिवाली भी धूमधाम से मनाई गई है, आप देख सकते हैं। घर में दिवाली मने, दूसरे के घर में मने चाहे न मने, इनसे इनको क्या फर्क पड़ता है। आप देख सकते हैं साक्षात यहाँ पे प्रमाण भी है, दूसरे के घर में दिए जले चाहे न जले, लेकिन इनके घर में जलना चाहिए। आप देख सकते हैं लोगों का कहना है कि ये बंजर जमीन है, ये अवैध जमीन है, अवैध अतिक्रमण है, अवैध कब्जा है और इसी घर पे बुलडोजर भी चलना चाहिए, ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है। क्षेत्र के लोग भी कह रहे हैं कि अगर ऐसे अपराधियों को पनकने दिया जाएगा, आगे बढ़ने दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं आ, बड़ी घटना हो सकती है, इनका भी मर्डर हो सकता है। देखिए खड़े हैं, आपका भी मर्डर किया जा सकता है।
हाँ बिल्कुल किया है रमेश कुमार यादव।
क्या नाम पड़ेगा? अभी यादव जी
यादव हैं हम भी, मगर गलत का साथी नहीं है साहब, सच्चाई का साथी हैं। हम ब्राह्मण का साथी है, हम यादव का साथी नहीं है। गलत गलत हुआ है बिल्कुल, क्योंकि हमारा साथी पहलवान मारा गया।
गलत हुआ है आप
हाँ, पहलवान जो था कि हमारा साथी था, हमारे साथ में लड़ता था। पहलवान जो अच्छा आदमी था और उसके बाद ये लोग अवैध काम किए, गुंडेगर्दी किए। मैं भी गांव का आदमी।
आ जाइए थोड़ा सा इधर आ जाइए, घर के सामने आ जाइए। डर तो नहीं न रहे हैं इनसे, अपराधी हैं तो गुंडे होंगे, आपको भी मरवा देंगे।
नहीं नहीं, इनसे आप होंगे तो मरवा देंगे, हमको भी कबूल है साहब।
इधर आइए, क्या क्या चाहते हैं इनके ऊपर क्या करना चाहिए? इसमें बुलडोजर चलना चाहिए?
बिल्कुल साहब चलवाइए आप, बिल्कुल बुलडोजर चलवा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बुलडोजर।
और लोग कह रहे हैं कि ये अवैध जमीन है, कैसे आप जानते हैं?
अवैध ज़मीन है साहब, कोई हम भी गांव के इसी के हैं ना, हमारी भी उम्र तो पचास साठ साल की हो गई है। हमारे साथ का जो साथी था हमारा पहलवान, उसको मार दिए ना।
जितेंद्र कुमार जो है,
जितेंद्र कुमार बे, कि कोई हमारा मित्र नहीं है, हम गांव के
अच्छा, आपके मित्र हैं
जितेंद्र जितेंद्र आपके साथी है ना?
जितेंद्र। कौन जितेंद्र?
जितेंद्र जितेंद्र पहलवान,
दुबे दुबे
जितेंद्र पहलवान जो मर गए थे, हाँ वो हमारे साथी थे, हमारे साथ में कुश्ती भी लड़ते थे, अच्छा लड़ते थे।
उनका नाम जितेंद्र है।
हम दोनों एक साथ में पढ़ते लिखते थे। जात का वो ब्राह्मण था, हम यादव थे, हमारी उसकी दोस्ती थी, बस।
भाई आप तो इस दुनिया में नहीं हो, बड़ा दुख हो रहा होगा।
अब हमारा हाँ बहुत, हमारा दोस्त मर गया, हमको बहुत दुख है भाई। हमारे जात के हम थे नहीं, थे नहीं, बाद में सुने कि देखे कि भाई पहलवान हमारा मारा गया, ये पता चला कि तुम्हारा साथी मारा गया।
उस टाइम आप कहाँ? आप मानते हैं कि गलत किया है,
इसमें हम गलत किया है, सरासर गलत किया है साहब।
क्या होना चाहिए इसके?
होना होना यही चाहिए कि इसको ख़त्म करवा के एकदम बुलडोजर चलवा के यहाँ से इसको हटा दिया जाए, एकदम अवैध ज़मीन खाली करवा दिया जाए।
अच्छा, परिवार वाले कह रहे हैं, पंडित ब्राह्मण परिवार के लोग कह रहे हैं कि बुलडोजर भी चलना चाहिए और इसको तो बीच चौराहे पे गोली मार देना चाहिए, इनकाउंटर होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए साहब, ऐसे अपराधियों और गुंडों को, माफिया को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, बस।
जी। तो देखा आपने, गांव के लोग कह रहे हैं कि यादव समाज का व्यक्ति कह रहा है कि भले मैं यादव हूं, लेकिन इस यादव ने गलत किया है, ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है, ऐसा क्षेत्र के लोग बता रहे हैं, गांव के लोग बता रहे हैं। और कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं इधर पुलिस की टीम जो है, इनकी गाइडलाइन है, इन्हें बताया गया है कि आपको यहाँ रहना है, किसी प्रकार का अब वाद विवाद ना हो। और मुझे आशा और उम्मीद है कि अगर ये बंजर जमीन होगी तो कहीं ना कहीं बाबा का बुलडोजर जरूर चलेगा, देर नहीं होगा, इस परिवार के साथ अन्याय होगा। बहुत बहुत शुभकामना लेते हैं विराम। एक बार मैं जगह को फिर से दिखाने की कोशिश करूंगा, यही वो जगह है, आगे का ये देख सकते हैं यादव जी का मकान है।
सरकारी रास्ता बनाया गया था, खड़ंजा बिछा
देखिए एक भाई साहब हैं हमारे बीच, वरिष्ठ पत्रकार भी हैं शायद आप।
खड़ंजा बिछा गया। जी जी, दीपक कुमार पांडे।
जी।
मेरा नाम दीपक कुमार पांडे है।
जी।
मैं, मेरी यहाँ बहन की गई थी, मेरा बहनोई मारा गया है।
जी।
और मैं काफ़ी दिनों से, लगभग मेरी उम्र बयालीस वर्ष हो गई है, मैं पच्चीस वर्षों से यहाँ आता जाता हूँ।
जी।
यहाँ पहले खड़ंजा बिछाया गया था। यह खड़ंजा इसी यादव यादव द्वारा जो है भूमाफिया द्वारा यह खड़ंजा उपार के ध्वस्त करवा दिया गया, ध्वस्त कर दिया। और यह उनकी बाउंड्री बनी है, यह बाउंड्री बनी है। बाउंड्री पर दीपक जलाने के उपलक्ष्य में दिवाली के दिन इन्होंने जघन्य अपराध किया। पूरे परिवार को लाठी डंडों गड़ासों के साथ धारदार हथियार भी लिए थे, धारदार हथियार के साथ पीटा गया पूरे परिवार को।
क्या होना चाहिए इनके साथ, क्या होना चाहिए?
इनके साथ न्याय मिलना चाहिए और इस यादव भूमाफिया के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जो सरकारी जमीन इसका मकान बना है, इसका मकान गिराना चाहिए। योगी आदित्यनाथ जी से निर्देशानुसार इस पर जो है राजस्व के कर्मचारी भी मिले हुए हैं। राजस्व कर्मचारी के कमी के कारण यह मर्डर हो गया। दो दो आदमियों का मर्डर किया गया, मेरे बहनोई का मर्डर किया गया, मेरे भांजे का मर्डर किया गया। और उस समय मैं अपने घर से न आया होता तो इनको अस्पताल ले जाने वाला कोई नहीं था।
अच्छा भैया, इसमें जो देखा जा रहा है राजस्व विभाग की बहुत करेंगे लोग निलंबित कर, बहुत से लोग करेंगे, यहाँ नहीं रहे होंगे वहाँ रहेंगे जी, वहाँ भी जाके करेंगे, ऐसे लोग के साथ क्या कार्रवाई होनी चाहिए?
मैं अस्पताल लेके गया। दूसरी जगह जाएंगे, वहाँ भी ऐसे करेंगे। जिनकी ऐसे लोगों के साथ सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, इनको निलंबित किया जाए। इनको ड्यूटी करने का कोई अधिकार नहीं है। ये लोग जो है समाज में दुरुपयोग दुर्व्यवस्था फैलाते हैं, पैसा, और इनको आर्थिक दंड दिया जाए कि जिस घर से दो दो लाशें उठ रही हैं, इन्हीं के कारण उठ रही हैं।
जी, आर्थिक दंड भी तो जरूरी है ना।
अगर ये कल इस पर कदम उठा लिए होते तो लाशें यहाँ से न उठती।
असली मुलजिम तो लगता है कि राजस्व विभाग है ऐसे मामलों पे, और इनके साथ भी वही करना चाहिए जो इस परिवार के साथ हुआ है। बेहद दुखद है। देखिए एक बुजुर्ग चाचा जी हैं, इनसे मैं सवाल करने की कोशिश करूंगा। और चाचा जी कहाँ से आप आए हैं?
मैं हरिपुर मर्रो एक गांव है।
चाचा जो यहाँ पे, अच्छा चाचा, जो ये घटना हो गई है, इस घटना से आप कितना दुखी हैं?
मेरी मेरी रिश्तेदारी यहाँ पर है। मेरी बहुत दुखी हैं। दुखी न होते तो आज तीसरा राउंड हम लोग मेरा यहाँ ना हो रहा है। जबकि हम लोग मृतक के स्थान पे दिन देखते हैं, लेकिन यहाँ कोई दिन वगैरह कुछ नहीं देखा जा रहा है। परसों मंगलवार को आए थे, आज बृहस्पतिवार है।
कार्रवाई क्या चल रही है?
कार्रवाई बहुत सुस्त है। यहाँ के लोगों के कथनानुसार कार्रवाई बहुत सुस्त है।
अगर नहीं होता है कार्रवाई तो आप लोग क्या कीजिए?
धरना प्रदर्शन करेंगे, डीएम कार्यालय घेराव करेंगे, एसडीएम कार्यालय घेराव करेंगे। वैसे हमें पूरा भरोसा है माननीय मुख्यमंत्री जी के ऊपर कि कार्रवाई होगी।
अभी अपराधी के घर पे खड़े हैं, जानकारी मिल रही है कि ये बुलडोजर से ध्वस्त किया जाएगा, इस तरह की जानकारी मिल रही है।
किया जाना चाहिए,
जी।
ज़रूरी है।
हम लोग की मांग है।
तो क्या घर गिरा देने से ब्राह्मण परिवार के जो लोग गए हैं उन लोग आ जाएंगे?
नहीं देखिए, घर गिराने से आने की बात नहीं है यहाँ, लेकिन जिन्होंने यह जिन्होंने यह कुकृत्य किया है उसका हौसला बुलंद है, उसका हौसला कमज़ोर है होगा। घर
अच्छा, घर के साथ साथ और क्या होना चाहिए?
इनका सब कुछ नष्ट, जितना भी अवैध कार्य करते हैं सब इनका नष्ट होना चाहिए। जितना भी जैसे ये कुकृत्य किए हैं इनके साथ भी वही होना चाहिए, जैसे इसके पहले भी कई माफियाओं के ऊपर हुआ है। यह भी तो माफिया ही माने जाएंगे ना। जी। और
कुछ लोग पुलिस विभाग में भी हैं, जानकारी मिल रही है कि सब सर्विस वाले हैं।
हाँ, तो सस्पेंड होंगे, मुकदमा चलेगा उनके ऊपर, उनको सज़ा होगी।
लगता है कि होगी कि फिर हिला हवेली होगी?
नहीं नहीं, बिल्कुल होगी।
होना चाहिए।
कहीं ऐसा ना हो कि या, यादव जी भी हैं तो कहीं ना कहीं इनका अखिलेश से साठ गांठ हो।
हमें नहीं नहीं, सुनिए, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी के ऊपर हम ही नहीं पूरा भारत भरोसा कर रहा है
नहीं अपराधियों।
जी।
और निश्चित कार्यवाही होगी और अच्छी कार्यवाही होगी।
कुछ लोग बता रहे हैं कि इनका यादव जी हैं तो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव से भी साठ गांठ हो सकता है।
क्या करेंगे, यादव जी हों चाहे ठाकुर जी हों चाहे पंडित जी हों, कोई हो, हत्यारा तो हत्यारा होता है ना।
हत्यारे की कोई जाति नहीं है ऐसा कहा जाता है, लेकिन बहुत से मामलों में देखा गया है कोई योगी जी तक पहुंच बना लेता है, कोई अखिलेश यादव जी तक पहुंच बना लेता है।
चलिए अभी अभी हमारे सांसद जी आए हैं।